तो गाइस हम लोग का फूरा ख़त्म होगा बेटियो जा रहे हैं अभी यहां से निकल के और जा रहे हैं बार दुबर ही देख सकते हैं लाइक परो स्प्षेड़ परो आच्पे सब गाड़ी और हम लोग सब और यहां फेले उपर नहीं भूण दूले हुपर, छब हो पर जबड़े में और यहां पर इन्टरे करना होता है, अगर हम लोग यहां घूमेंगे, तो सबको यहाँ पर साइन लगता है सिग्नीचर तो मेरे ख्याल से एक बंदग करेगा तो हो जाएगा सायद चलिए दोस्तों आज आप लोग को दिखाते हैं जारकन की बहुत खुबशुरा तनजारा और आप देख सकते हैं यह बारादुवारी का साइड में यह तालाब बना हुआ है यह आज से नहीं यह तालाब जो है बहुत ही अतिहासिक है बुगलकाल में यह चलता हुआ रहा है इसे फ़ीं ऐसे उपर चलते हैं और दिखाते हैं कि बारादुवारी जो है वो किस लिए जाना जाता है और क्या खुबया है किस तरह से इस दर में बनाये हुआ है आप लोग को दिखाते हैं चलिया है जो यह हमारे ने यहां से देख सकते हैं केमेरे मन दीखाएंगें देखिए कि इतनी घहराई है यहां से और देखने में काफी बहतरीन हुआ करता था लेकिन कि कई तरह कि यहां पर कई बार आपदा आई जैसे भूकम इस तरह से चीजे जो हैं उने के वज़े से यह सारे ढ़ा गई लेकिन कुछ इसनके आंस बचे हुए हैं जो आपको दिखाएंगे आगे चलते हैं चलिए अगर आप यहां पर आ रहे हैं कुछ स्नैक वगरा खा रहे हैं तो आपके लिए डेस्ट भी यहां पर बना हुआ है आप कचड़ा जरूर इसमें डाले क्योंकि अगर देखिए वह बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि इसमें अल्रेडी जो टूरिस्ट लोग आते हैं तो डालके रखे हैं और काफी बड़ा भ यह भी जो है लगभग पंद्रह सोले सो इसमें के असपास में बनी विए जब यह एक देख सकते हैं यह भी एक गेट है यहां भी गेट है यह जो है भवन है यह मुगल कालीन भवन है और इसको जो बनाया गया था इसका में उद्यस्ता तो गंगा नदी जो आप देख रहे होगा कि नहीं सायद कमरा में ना दिखे लेकिन उस धारा में बहते विए लोग जो सफर कर रहे थे उस दोर में मुगल कालीन बादसा जो उस समय रहते थे तो यह आराम करने के लिए एक जगा बना हुआ था इसको मेंली रूप से कि चलिए कोई आ रहा है तो उसको अगर र द्हांचा है बना हुआ लेकिन आज वो पूरी तरह से ढ़ा चुकी है देख सकते हैं जी सब मना कि आप अगया है सब देख सकते हैं आप चड़ने के लिए कि आप उधर ना जाएं लेकिन भवन क्या दौर हुर रहा होगा उस समय क्या इतिहास ता राजमहल का लेकिन आज वह इतिहास धिरे धिरे अपने मजूद से दूरे दूर भागता हुआ यह सहर कभी यह सहर राजमहल पूरे बंगाल की राजधानी हुआ करता दो दोस्तों 40 साल भर हमारे पूरे बंगाल यह बंगाल के टाइम कहें तो बिहार उडिशा जारखंड और 36 गड़ इन सारे जो आज है वह राजमिला के एक समय में बंगाल हुआ करता था लेकिन बंगाल के राजधानी होने के बावजूद भी आज यहां पर काफी सारे चीज़ नहीं है यह पूरे जो आसपास का च्छेत्र है यहां पर पहले आबादी बहुत काफी भरा हुआ रहता यहां पर लोग न सब्सक्राइब देख सकते हैं यहां देखें यह सब उस दौर का भवन है लगभग 400-500 सल पुरानी भवन है जी लेकिन दिवारे काफी मोटी है इसलिए काफी भैत्रियन तरीके से बनाया हुआ है आज इनका प्लास्टर वगरा नहीं दिख रहा होगा देखिए यह अपना चमक खो चुकिए है लेकिन फिर वी अपने जो अंदाज है उसे अंदाज में खड़े हैं जहां तक हो सके तो गाइस देखिए यहां पर इसका नजरा जो बारे दोबर यह हमारे यहां पर जो इसका गेट है इसका नाम बारे दोबर ही रखा गया है और यहां सब्सक्राइब देखिए आप बहुत यह आज़िव हो तरीप से बना बना गया इसको और बाजू में यहां नदी है पानी अभी पानी इसमें मौझूद है यह काफी दिन से यह पानी खत्म नहीं हो रहा है यहां कि देखिए इसका नजारा ओ माइगाड गाइस यहां जो न डूर्णने के हुछिस करईंगे और जाने के करेंगे printed तो देखेंगे आगे चलकर यसा जाने के लिया रश्त है यह नहीं यह तो बंदी लोग यह वहां जारहें हैं तो दिखेंगे रास्ता हे लिकिनि इसका जो स्ट्राक्टर है ओ और जीब तरह से बहूँत भ्यानक ह है एक पेड़ जो है वो पीड़ काफी दीन से पेड भी है हमने पक्वसे में इसको देख रहा हूं अभी तक मिTwenty years हो गया है लेकिन मैं जब से सको देख रहा हूं तब से वह इसे का वह इस ही है और इसको नजारा थुड़ी से दूर से इस परकार है और देखिए यह सब साइद मेरे ख्याल से सब में लगता है रूम बनाया हुआ था लेकिन किस परकार रूम था लेकिन वो तो मालूम ने चल रहा है मेरे को देखिए पुरा नियरिस आपको बता रहे हैं यह बहुत खतरनाक बना साइद जैसे लग रहा है लोग और यहां ओपर चड़ना मना सक्त मना है तो हमने तो थोड़ा गल्दी करते चड़ गया साइद को यह कुछ भाई लोग है भूमने के लिए बंदे लोग यह थक गया है अच्छा चलिए और देखिए यह क्या खास है गाइस बारत वारवी ज सब्सक्राइब का जो प्रोसेस मतलब कैसे का इसका निलमार हुआ और किसके दावरा हुआ यहां पर पूरा लिखा गया है यहां पर आप यह पढ़ सकते हैं थोड़ा वीडियो को इस्टप करके और यह देखे क्या नगार है यार बहुत कुश्रत अगर आप कभी राजमहल आ रहे हैं तो आप यह जगह जरू आए बराद वर आप किसी को पूछिएगा इस्टेशन से तकरिबन 20-20 किलोमेटर होगा साइद यह तो 15 होगा तो दोस्तों आज तक बस इतना ही रमजान का समय है पांच बढ़ चुकी है तो हम लोग को इफ्तारी भी करना है तो इंशाल्ला फिर वीडियो को लाइक जरू करो बिल्कुल बिल्कुल हमने इसी बात पर एक लाइक तो हमनों रोजा रखे हैं रोजा रखे हैं उसके लिए एक प्रेदा है कि वीडियो को डिवारे ना आप लोग को लिए वोलते बोलते घच चुका है रोजा लग जुका है अव लोग न याप लोग वीडियो यह देक्र अच्छी हम लोग इसलिए आप लोग वीडियो यह था lagi है चलिया तब तक के लिए खुदा हफीच